जयपुर के हरमाड़ा इलाके में Hindustan Petroleum की पाइपलाइन से तेल चोरी के मामले में नए नए खुलासे हो रहे हैं। गिरफ्तार पाँच बदमाशों से पूछताछ में सामने आया कि तेल चोर तकनीक का इस्तेमाल करते थे, विशेष तकनीक जानते थे ये, और मौके पर लगातार कंपनी की ओर से खुदाई की जा रही है। और जैसे जैसे खुदाई आगे बढ़ रही है वैसे वैसे ही नई लाइनें तेल कंपनी के अधिकारियों के सामने आ रही हैं। ये वही लाइनें हैं जिसके जरिए आरोपी कंट्रोल रूम से अपने गोदामों तक डीजल चोरी कर रहे थे। हमारे सहयोगी सत्यनारायण शर्मा ने पूरी स्थिति का जायजा लिया।
तेल के इस काले खेल के अंदर हम पहुँचे हैं सीकर रोड पे, उस स्थान पर जहाँ पर ये पूरा गोरखधंधा चल रहा था। मेरे पीछे जो आप देखते हैं ये जयपुर सीकर हाईवे है, जहाँ से हजारों लाखों वाहन दिन भर में गुजरते हैं, लेकिन शायद ही किसी राजपत्रित अधिकारी को पता चला होगा कि ये गोरखधंधा यहाँ चल रहा है। यह है एचपीसी Hindustan Petroleum कंपनी की लाइन संख्या 827 और इसी के जरिए ये पूरा खेल यहाँ से ऑर्गेनाइज किया गया। हम दिखाना चाहेंगे आपको जो बदमाश हैं जिन्होंने इस प्रकार का संगीन जुर्म किया है और करोड़ों रुपए इसमें कमाए हैं, इन्होंने ये कंट्रोल रूम यहाँ पर बनाया। इस कंट्रोल रूम के जरिए चार लाइनें यहाँ से इस जमीन से करीबन 15 से 20 फुट नीचे ले जाकर आगे जोड़ी गई। हालाँकि कंपनी के अधिकारियों ने अब इन गड्ढों को भरना शुरू कर दिया है, लेकिन इन गड्ढों की अगर हम गहराई की बात करें तो 15 से 20 फीट ये गहरे गड्ढे मशीन से किए गए हैं और इनके जरिए एक दूसरे मकान के अंदर बड़ा गोदाम बनाया गया, यानी कि कंपनी के तेल को ले जाकर अपनी संपत्ति घोषित की और उसके बाद में उस तेल को बाजार के अंदर कम कीमत में बेच दिया और करोड़ों रुपए कमा लिए। हम वो स्थान भी दिखाएंगे आपको और वो गड्ढा भी दिखाएंगे आपको और वो पाइपलाइन भी दिखाएंगे जिसके जरिए इन आरोपियों ने इस प्रकार का अपराध किया। ये जो आप पाइपलाइन देख रहे हैं ये कंट्रोल रूम के अंदर से आ रही है और इसी पाइपलाइन के जरिए दूसरे पाइपों को जोड़कर करीबन 500 मीटर की दूरी पर एक गोदाम बनाया गया है, वहां पर इन पाइपलाइनों की जोड़ा गया है जिससे कि जो तेल है चोरी का वो वहां पहुंच सके और वहां जाकर ट्रक और अन्य वाहनों के जरिए ये तेल को बाजार में ले जा सकते हैं। हम उस गोदाम पर पहुंच चुके हैं जहां से कंट्रोल रूम के जरिए ये तेल इस गोदाम पर लाया जाता था, लेकिन हम बताएंगे आपको कि ये जो दरवाज़ा है ये दरवाज़ा शायद इसीलिए काम में लिया जाता जिससे कि यहाँ पर कौन से वाहन अंदर जा रहे हैं और उसमें क्या कुछ भरा जा रहा है ये बाहर के व्यक्तियों को पता ही नहीं चलता। इसके पीछे की स्थिति वो भी दिखाएंगे आपको, क्योंकि इस जो दरवाज़ा है इसके ऊपर पुलिस ने सील की हुई है। हम वो भी दिखाने का प्रयास करेंगे आपको जिससे कि हर वस्तुस्थिति को आप अच्छी तरह देख सके कि अंदर क्या कुछ नज़ारा सामने आ रहा है।
हम दिखाएंगे आपको गोदाम की वो स्थिति कि किस प्रकार से इस गेट को पार करने के बाद में एक कपड़े का यहाँ पर पर्दा लगाया गया है, जिससे कि अगर कोई वाहन इस गोदाम के अंदर जाता है और अगर कोई बाहर से देखने का प्रयास करे तो लोहे के गेट के बाद में उस कपड़े का पर्दा भी उसके आड़ में आ जाता है। ये जो आप गड्ढा देख रहे हैं, इसी गड्ढे में कंट्रोल रूम से बड़ी पाइपलाइन लाई गई थी, जिससे कि यहाँ पर ट्रकों को और पिकअप में जो ड्रम होते हैं उनको भर के बेचने के लिए भिजवाया जा सके। तेल के इस काले खेल के अंदर इस कंट्रोल रूम से लेकर गोदाम तक ये सुरंग अहम रोल निभाती है, क्योंकि इस सुरंग के जरिए ही ये पाइपलाइन गोदाम तक पहुंचती है। हम दिखाना चाहेंगे आपको, ये वो पाइप है जहां से अभी भी डीजल रिस रहा है। करीबन 10 से 15 फीट नीचे ये सुरंग खोदी गई है। हालांकि जानकारों की माने तो सुरंग को खोदने के लिए जेसीबी का उपयोग नहीं हुआ, बल्कि केबल डालने वाली जो मशीन होती है उसका उपयोग लिया गया है। जो पीछे फ्लैट बने हुए हैं वो करीबन 500 मीटर यहाँ से दूर है, जहाँ पर एक गोदाम बनाया गया था, जिस गोदाम को हमने अभी आपको दिखाया था। हालांकि इस पूरे तेल के खेल में 5 व्यक्ति गिरफ्तार हो चुके और पूरा तेल का खेल उजागर हो चुका, लेकिन ज़रूरत है तेल कंपनियों को और साथ-साथ पुलिस प्रशासन को कि वो भी इस पर नज़र रखे, जिससे कि भविष्य में ऐसी घटनाएं दोबारा ना हो। कैमरा पर्सन जितेश शर्मा के साथ Satyanarayan Sharma, first India news, Jaipur.